नमस्कार, daily current news में अभी की खबर है Nitrogen 9 नामक नए आइसोटोप की खोज। वैज्ञानिकों ने यूएस नेशनल सुपरकंडक्टिंग साइक्लोट्रॉन प्रयोगशाला में बेरिलियम परमाणु में ऑक्सीजन आइसोटोप की किरणों को तोड़कर Nitrogen 9 नामक नए आइसोटोप के संकेत खोजे हैं। Nitrogen 9 नाभिक के बारे में जानते हैं। इसकी विशेषता सात प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन हैं, जो असामान्य रूप से उच्च प्रोटॉन टू न्यूट्रॉन अनुपात है। इस असमानता का आइसोटोप की स्थिरता पर गंभीर प्रभाव पड़ता है, जो इसकी क्षय प्रक्रियाओं के साथ-साथ समग्र व्यवहार को भी प्रभावित करता है। आपको बता दें कि अधिकांश नाइट्रोजन आइसोटोप नाइट्रोजन 14 के आते हैं, जिसमें सात प्रोटॉन और सात न्यूट्रॉन होते हैं। लेकिन भौतिकविदों का कहना है कि Nitrogen 9 आइसोटोप में केवल दो न्यूट्रॉन के साथ अलग प्रकार दिखाई देता है। आइसोटोप क्या है? ये किसी दिए गए तत्व के परमाणु हैं जो केवल न्यूट्रॉन की संख्या में भिन्न होते हैं। यह अंतर एक आइसोटोप को दूसरे से अलग करता है। कई आइसोटोप अस्थिर भी होते हैं, विशेषकर वे जिनमें परमाणुओं में प्रोटॉन की संख्या के मुकाबले बहुत कम न्यूट्रॉन होते हैं। अस्थिर आइसोटोप अल्पकालिक होते हैं और अक्सर अधिक स्थिर विन्यास प्राप्त करने के लिए कुछ ऊर्जा के साथ क्षय हो जाते हैं। अब जानते हैं न्यूक्लाइड क्या है। यह परमाणु नाभिक के लिए एक अनुरूप तालिका है जो प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन का संयोजन इसकी प्रमुख विशेषता है।